Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ डबल कलर की एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। ये डिज़ाइन देखने में जितनी खूबसूरत है, बनाने में उतनी ही इजी है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालते हैं वो सिक्स के मल्टीपल्स में डालते हैं और थ्री फंदे अधिक डालते हैं। यहाँ पर मैंने ट्वेंटी वन फंदे डाले हैं। टू रोज़ का बॉर्डर बना है। बॉर्डर मैंने दोनों ओर से सीधे सीधे फंदों से बनाया है। वैसे तो ये एट रो की डिज़ाइन है, सिक्स रो सेकंड कलर की बनाई जाती हैं और टू रो मेन कलर की बनाई जाती हैं। यहाँ मैंने सेकंड कलर लिया है मर्जेंटा कलर, और जो मेन कलर है हमारा वो है क्रीम कलर। एक बार डिज़ाइन बनाने के बाद जब मैंने दोबारा डिज़ाइन बनाई है तो डिज़ाइन की जगह चेंज हो गई। ये देखिए, ये यहाँ पर डिज़ाइन बनी हुई है और इस बार दूसरी जगह यहाँ पर डिज़ाइन बनी है। ये इधर यहाँ पर है और ये यहाँ पर है, तो डिज़ाइन की जगह चेंज हो गई है, इसलिए ये एट की जगह सिक्सटीन रो की डिज़ाइन हो गई है। बॉर्डर बनाने के बाद जब हम डिज़ाइन शुरू करेंगे तो सेकंड कलर से शुरू करेंगे। यहाँ पर हम सेकंड कलर से डिज़ाइन शुरू करेंगे। सेकंड कलर हमारा मर्जेंटा कलर है, उससे डिज़ाइन हमें शुरू करनी है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, ये पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उनको आगे लाएंगे और इसके बाद जो है डिज़ाइन का पहला फंदा हम उल्टा बना लेंगे। फाइव फंदे हम स्लिप कर लेंगे। टू ये हो गए, एक ये हो गया, थ्री और ये फोर और ये फाइव। फाइव फंदे स्लिप करेंगे, उनको आगे ही रहने देंगे, फिर एक उल्टा फंदा बिन लेंगे। ये डिज़ाइन की फर्स्ट रो है, राइट साइड से है। इसके बाद फिर हम पांच फंदे स्लिप करेंगे, ये दो हो गए, ये तीन, ये चार और ये पाँच। पांच फंदे हम स्लिप कर लेंगे। फिर जो है एक फंदा हम उल्टा बिन लेंगे। फिर पांच फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, फिर एक फंदा उल्टा बिनेंगे और लास्ट का फंदा हम सीधा बिन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। डिजाइन की सेकंड रो बैक साइड से है। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और उसके बाद सारे फंदे जो हैं इसी मर्जेंटा कलर से हम उल्टे उल्टे बिनेंगे। पूरी रो हमें उल्टे फंदों से बनानी है। बैक साइड है ये डिजाइन की सेकंड रो। इस रो के सारे फंदे हमें उल्टे उल्टे ही बिनने हैं। हम डिजाइन की थर्ड रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। डिजाइन की थर्ड रो भी डिजाइन की फर्स्ट रो जो है उसी तरह से बुनी जाएगी। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था, ऊन आगे करके एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे और इसके बाद पांच फंदे हम स्लिप कर लेंगे, ये तीन चार और पाँच। फिर एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर पांच फंदे हम स्लिप करेंगे। पूरी रो हमें उसी तरह से बनानी है जैसे कि हम लोगों ने फर्स्ट रो बनाई थी, उसी तरह से पूरी रो बनानी है। हम फोर्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। ये उसी तरह से बनानी है जिस तरह से हमने सेकेंड रो बनाई है, यानी कि एक फंदा हमें स्लिप करना है और इसके बाद के सारे फंदों को हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। सेकेंड रो जो है जैसी बुनी है वैसी हमारी ये फोर्थ रो भी बनाई जाएगी। अब हम डिजाइन की फिफ्थ रो पर हैं जो कि राइट साइड पे है। फिफ्थ रो भी उसी तरह से बनाई जाएगी जैसे हमने फर्स्ट रो और थर्ड रो बनाई है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और इसी कलर से बनाई जाएगी। सिक्स रो जो है हमारी मर्जेंटा कलर से बनाई जाएंगी और टू रोज हमारी ये जो हमारा क्रीम कलर है इससे बनाई जाएगी। सिक्स रो में पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे जैसे फर्स्ट रो में किया है, ऊन आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बिनेंगे। ये बिन लिया, फिर फाइव फंदे हम ये इस तरह से स्लिप कर देंगे। फाइव फंदे स्लिप करके एक फंदा उल्टा बिनेंगे। जैसे हमने फर्स्ट रो में और थर्ड रो में बनाया सेम उसी तरह से हमें बनाना है। फाइव फंदे स्लिप करने हैं और एक फंदा उल्टा बनाना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। डिजाइन की फिफ्थ रो है और राइट साइड से है। हम डिजाइन की सिक्स रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और उसके बाद सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे जैसे कि हमने सेकंड रो में और फोर्थ रो में बनाया है, उसी तरह से सारे फंदे हमारे उल्टे उल्टे ही बिने जाएंगे। हम डिजाइन की सेवेंथ रो पर है जो कि राइट साइड से है। ये डिजाइन की मेन रो है, सेवेंथ रो और एट्थ रो ये दोनों मेन रो है। अब हम सेवेंथ रो पर हैं जो कि डिजाइन की मेन रो है। इस रो में, सेवेंथ रो में और एट्थ रो में ही मेन डिजाइन बनती है। ये राइट साइड से है। पहला फंदा हमने स्लिप कर लिया है। इसके बाद जो फंदा हमने उल्टा बनाया था उस फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। ये फंदा जो उल्टा बना है इस रो में स्लिप किया जाएगा और इसके बाद के जो पांच फंदे बने हुए हैं इनमें पहला फंदा जो है, पांच फंदों में पहला फंदा ये इस तरह से बिना जाएगा, दूसरा फंदा भी सीधा बिना जाएगा, दो फंदे सीधे बिने जाएंगे। ये जो पांच फंदे हमने स्लिप किए थे उसमें दो फंदे सीधे बिने जाएंगे। इसके बाद बीचों बीच का जो तीसरा फंदा है इस फंदे को हमें बांधना है। तो हम क्या करेंगे, ये तीन तीन ये हमारे लूप हैं, इन तीनों लूप के नीचे से हम सिलाई इस तरह से ले जाएंगे और इस फंदे को इस तरह से लेंगे, सीधा लेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इन तीनों लूप के नीचे से निकाल लेंगे, लेकिन इसको हम स्लिप नहीं करेंगे। अब ये इस तरह से हमने एक फंदा बना लिया, थोड़ा ढीला फंदा बनाएंगे, एक बार सिलाई पे ऊन लपेटेंगे, फिर इसी तरह इन्हीं तीनों फंदों को बांधते हुए और इसी फंदे से एक फंदा और बनाएंगे।
इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए हैं। अब इस फंदे को स्लिप कर देंगे। देखिए, एक फंदे हमसे हमने तीन फंदे बना लिए हैं। अब ये दोनों फंदे जैसे इधर दो फंदे सीधे बनाए हैं, वैसे ये दोनों फंदे भी सीधे बनाएँगे। पाँच फंदों में दो फंदे हमने सीधे बनाए, एक फंदे से तीन फंदे इस तरह से बाँध के बनाए और फिर दो फंदे सीधे बना लिए हैं। इस तरह से ये पाँच फंदे ये बना लिए और एक फंदा उल्टा, ये छह फंदों की बुनाई हुई है। अब फिर इसी तरह से करेंगे, ये स्लिप, ये जो फंदा हमने उल्टा बनाया था उसको स्लिप कर लेंगे। दो फंदे, जो पाँच फंदे हैं, इनमें दो फंदे हम सीधे बुनेंगे और इसके बाद ये जो तीन लूप हैं, इन तीनों लूप को हम ये आगे से ये इस तरह से लेंगे और बीचों बीच का जो तीसरा फंदा है उसके साथ सीधा बुन करके बांधेंगे। ये थोड़ा सीधा ढीला फंदा लेंगे इस तरह से, सिलाई पे एक बार ऊन लपेटेंगे और फिर इस फंदे को जैसे हमने अभी बनाया उसी तरह से तीन फंदों के लूप, जो लूप है तीन फंदों वाला, उसमें से ले जाएँगे, फिर सीधे फंदे से और इसको इस तरह से बना लेंगे एक सीधा फंदा। एक फंदे से तीन फंदा बना लेंगे, फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। जो उल्टा बिना फंदा उसको स्लिप करना है और इन पांच फंदों पे इस तरह से डिजाइन बनानी है। एट्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप करते हैं, उसको स्लिप करेंगे और ये स्लिप किया हुआ फंदा भी हम स्लिप करेंगे। इस रो में जितनी बार हमने ये फंदा स्लिप किया है मजेंटा कलर वाला, उसको हमें स्लिप ही करना है। अब ये जो दो फंदे हमने सीधे बनाए हैं उनमें एक फंदा हम उल्टा बिन लेंगे। अब इसके बाद ये जो एक से तीन फंदे हैं, यहाँ पर दो फंदे बढ़ गए हैं, इसलिए इस, इस हमको एक एक फंदा यानी दो फंदे कम करने हैं। तो इसको हम जैसे केबल बनाते हैं उसी तरह से हमें बनाना है। हम फंदे उतार के भी बना सकते हैं, लेकिन जिस तरह से मैं आपको बताऊंगी वो आपको ज़्यादा सरल लगेगा। मैं फंदा नहीं उतारूंगी। ये दो फंदे ऐसे ढीले करेंगे, पीछे से इनका ये उल्टा बना लेंगे। उल्टा बनाना है हमें, पीछे से उल्टा बना लेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये वाला फंदा बीचों बीच वाला उल्टा एक बिन लेंगे और इन दोनों को दो का एक इस तरह से बिन लेंगे। तो तीन फंदे जो एक फंदे से बन गए थे, दो फंदे कम हो गए हैं, एक इधर कम हो गया, एक इधर कम हो गया। इस तरह से ये डिजाइन बनानी है। ये सिंगल वाला फंदा एक सिंगल बिन लेना है। फिर इसी तरह से करेंगे, स्लिप हुआ फंदा जो है उसको स्लिप कर लेंगे। ये जो दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं इनमें पहला वाला फंदा हम उल्टा बिन लेंगे। दूसरे वाले फंदे को हमें इसके आगे वाले फंदे के साथ दो का एक बिनना है, जोड़ा बिनना है, क्योंकि यहाँ पर एक से तीन फंदे बने हुए हैं और इसलिए हमें एक फंदा कम करना है। लेकिन जोड़ा हम इस तरह से बिनेंगे कि जिस तरह से हम केबल बनाते हैं इस तरह से, उस तरह से हमें आगे से दिखाई दे। तो फंदे उतार के हम नहीं बनाएंगे, ये दोनों फंदे ढीले करेंगे और पीछे से दोनों फंदों का एक करेंगे उल्टा, ये इस तरह से उल्टा कर लेंगे। बीचों बीच वाला फंदा अकेले उल्टा कर लेंगे और इसके बाद वाले फंदों को आगे से ही उल्टा दो का एक बिन लेंगे। इस तरह से हमें बनाना है, ये फंदा अकेले ही बुना जाएगा। फिर ये स्लिप करना है, फिर इसी तरह से जैसे हमने पांच फंदे बनाए हैं, सात से पांच फंदे वैसे ही बनाने हैं।
ये एट रो बिन करके एक बार हम डिज़ाइन कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम जब दोबारा डिज़ाइन शुरू करेंगे तो हमें डिज़ाइन की जगह चेंज करनी है। अब हम डिज़ाइन की नाइन्थ रो पर हैं। इस बार हमें डिज़ाइन की जगह चेंज करनी है। ये जो हमारी ये डिज़ाइन है, ये जो मर्जेंटा कलर का फंदा दिख रहा है, इसके दो इस साइड के और दो इस साइड के, फोर और ये मिलाकर के फाइव फंदे हमारे ये स्लिप होने हैं। अब हमें इसके पहले के चार फंदे जो हैं इनको सीधा सीधा बुनेंगे और पहला फंदा स्लिप करेंगे। जब हम डिज़ाइन शुरू करते हैं तो सिक्स रो हम सेकंड कलर की बनाते हैं, इसलिए अब हमें मर्जेंटा कलर लगाना है। हम डिज़ाइन की नाइन्थ रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। दूसरी बार डिज़ाइन शुरू करने जा रहे हैं। नाइन्थ रो हमारी फर्स्ट रो की तरह ही बनेगी। इस रो में हम मर्जेंटा कलर से, जो हमारा सेकंड कलर है, इससे बनाएंगे और इस कलर से हम सिक्स रो बनाएंगे। तो पहला फंदा हम क्या करेंगे, स्लिप कर लेंगे और इसके बाद के तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये वन टू और ये थ्री, थ्री फंदे सीधे बुनेंगे। ये बीचों बीच का जो ये फंदा है, इस फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इसलिए उल्टा बुनेंगे कि जो फाइव फंदे हमें लेने हैं, स्लिप करने वाले लेने हैं, वो इस फंदे के दो इस साइड के फंदे होने चाहिए, दो इस साइड के फंदे होने चाहिए। इस तरह जब हम करेंगे तो हमारी डिज़ाइन की जगह चेंज हो जाएगी। तो ये हमने ये उल्टा फंदा बना लिया है। इसके बाद के हम ये फाइव फंदे स्लिप कर लेंगे। ये फाइव फंदे स्लिप कर लेंगे, फिर एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर फाइव फंदे स्लिप करेंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है, जैसे कि हमने फर्स्ट रो बनाई थी। ये फाइव फंदे स्लिप करके फिर एक उल्टा फंदा बनाएंगे। क्योंकि यहाँ हमने कम फंदे लिए हैं, इसलिए यहाँ पर इस साइड में जो चार फंदे हमारे सीधे बने हैं, तो इधर भी हमारे चार फंदे सीधे बुने जाएंगे। इनकी टेंथ रो पर हैं जो कि बैक साइड में है। इस रो के सारे फंदे उल्टे उल्टे बुने जाएंगे। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और उसके बाद पूरी रो हम उल्टे फंदों से बनाएंगे, जैसे कि मैंने सेकेंड रो, फोर्थ रो और बनाई थी। सेकंड और फोर्थ रो जिस तरह से बनाई थी, सेकंड, फोर्थ और सिक्स रो, उसी तरह से हमें उल्टे फंदों से ये रो बनानी है। हम इलेवेंथ रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, दूसरा और तीसरा, चौथा, तीन यानी चार फंदे हम सीधे सीधे बुन लेंगे। चार फंदे सीधे बुन लेंगे। उन आगे करके पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे, पांच फंदे स्लिप करेंगे। ये रो उसी तरह से बनाई जाएगी जैसे कि अभी अभी मैंने नाइन्थ रो बनाई थी। ये पांच फंदे स्लिप कर लिए हैं, फिर एक उल्टा फंदा, फिर पांच फंदे स्लिप करेंगे, फिर एक उल्टा फंदा। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है।
ट्वेल्थ रो बैक साइड से पहला फंदा स्लिप करके सारे फंदे हम उल्टे उल्टे ही बनाएँगे, जैसे कि अभी हमने टेंथ रो बनाई थी, उसी तरह से उल्टे फंदों से ये रो हमें बनानी है। थर्टीन्थ रो पर हैं, जो कि नाइन्थ रो की तरह बनाई जाएगी। पहला फंदा स्लिप करके तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, क्योंकि डिजाइन की जगह चेंज हुई है इसलिए तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, पांच फंदे हम स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर पांच फंदे स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये इस तरह से पूरी रो हमें बनानी है। फोर्टीन रो पर हैं, पहला फंदा स्लिप करके सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाए जाएंगे। बैक साइड है और ये हमारी फोर्टीन्थ रो है। यहाँ हम फिफ्थ रो पर हैं, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और इस बार हम दूसरा कलर लेंगे जो कि हमारा मेन कलर है। उस कलर से हमें टू रोज़ बनानी है। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे। ये थ्री फंदे जो हमने बिने हैं मजेंटा कलर से सीधे सीधे, उनको इसी क्रीम कलर से तीनों फंदे सीधे बिन लेंगे। ये जो उल्टा फंदा है इसको हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद ये जो पांच फंदे हैं, जो ये पांच फंदे हैं जो हमने स्लिप किए हैं, इनमें से दो फंदे हम सीधे बिन लेंगे। बीचों बीच का फंदा जो है वो इन लूप के साथ बांधना है। तो इन लूप के नीचे से हम इस तरह से सिलाई डालेंगे कि बीचों बीच वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे, लेकिन इसको स्लिप नहीं करेंगे। इस तरह से लूप के नीचे से फंदा निकाल लेंगे। सिलाई पे फिर एक बार फंदा डालेंगे, ऊन लपेटेंगे और फिर इसी तरह से लूप के नीचे सिलाई डाल करके इसी फंदे से एक फंदा फिर बनाएंगे। अब इस फंदे को स्लिप कर देंगे। इस तरह एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे और दो फंदे जैसे मैंने पहले सीधे बनाए हैं वैसे ही दो फंदे फिर सीधे बना लेंगे। इस तरह से ये छः फंदे की डिजाइन हो जाएगी। पांच फंदे ये हो गए और एक फंदा ये हो गया। फिर हम इसी तरह से बनाना है, ये फंदा स्लिप करना है। फिर हम उसी तरह से करेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे, ये दो फंदे सीधे बिन लेंगे। जो तीसरा फंदा है उसको इस लूप के साथ बांधना है। तीनों लूप के नीचे से सिलाई डालेंगे, ये फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह से, ये फंदा निकालेंगे इस तरह से और इस फंदे को स्लिप नहीं करेंगे, थोड़ा ढीला बिनेंगे। सिलाई पे एक बार फंदा ऊन लपेटेंगे, फिर से इसी जगह से तीनों लूप के नीचे से और इस फंदे में से एक फंदा निकालेंगे ये इस तरह से। अब इस फंदे को स्लिप कर देंगे। इस तरह एक फंदे से तीन फंदे बन जाएंगे और दो फंदे जो हमने सीधे बुने उनको बना लेंगे। पांच फंदों से यहाँ सात फंदे बन गए हैं। अब हम सिक्सटीन रो पर हैं जो कि डिजाइन की लास्ट रो है। पहला फंदा हम स्लिप कर देंगे और इसके बाद के तीन फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। इस तरह से तीन फंदे उल्टे बिन लेंगे। स्लिप किया हुआ फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ये जो पांच फंदों से सात फंदे बन गए हैं, यानी कि एक फंदे से तीन फंदे, ये स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। पहला फंदा बिन लेंगे, और इसके बाद ये जो दो फंदे थे, इनमें एक पहला फंदा हमने बिन लिया, दूसरा फंदा और ये एक फंदे से जो तीन फंदे बने, इनमें ये इस साइड वाला फंदा, इन दोनों को दो का एक बनाना है, लेकिन केबल की तरह पलटना है, इसलिए इसको हम पीछे से उल्टा इस तरह से एक बनाएँगे। फंदे नहीं उल्टा देंगे, दो फंदों से एक इस तरह से बनाएँगे। फिर ये एक उल्टा बिन लेंगे और इसके इन दोनों फंदों का दो से एक आगे से ही उल्टा बना लेंगे। ये एक फंदा बचेगा, इसको भी उल्टा बिन लेंगे। ये जो स्लिप किया हुआ फंदा इसको स्लिप कर लेंगे। फिर ये दो फंदों में से पहला फंदा उल्टा बिन लेंगे, दूसरा फंदा और ये एक से जो तीन फंदे बनाए गए, इन दोनों फंदों को इस तरह से उल्टी तरफ़ से ये पीछे से ले लेंगे और दो का एक फंदा बना लेंगे, क्योंकि केबल की तरह पलटना है। बीचों बीच का फंदा उल्टा ऐसे ही बिन लेंगे और इन दोनों फंदों को इस तरह से उल्टा बिन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, डिजाइन की ये लास्ट रो है। यहाँ पर ये सिक्सटीन रोज बिन करके मैंने एक बार डिजाइन कंप्लीट कर ली है। बहुत ही खूबसूरत डिजाइन है, इसे आप किसी भी knitting प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सकें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आई हो, इसको बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thanks.